नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, Gupt Navratri सभी प्रकार की कामनाओं को पूर्ण करने वाली होती है Gupt Navratri. Gupt Navratri में माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा आप कर सकते हैं, दस महाविद्याओं की पूजा की जाती है और साधना के लिए, सिद्धि के लिए, मंत्र सिद्धि के लिए, तंत्र मंत्र के लिए ये जो Gupt Navratri होती है बहुत विशेष होती है। तो आज हम बात करने वाले हैं Magh Gupt Navratri के बारे में। साल 2021 में माघ मास में Gupt Navratri कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, कलश स्थापना आपको किस समय में करना है, शुभ मुहूर्त क्या होगा और किस तरह से आप पूजा करेंगे, कौन से मंत्र का जाप करें जिससे कि हर कामना पूर्ण हो जाए, ये सभी बातें मैं आपको आज की इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। बात करें नवरात्रियों के बारे में तो हिंदू धर्म में नवरात्रि के पर्व को बहुत विशेष महत्व दिया जाता है। पूरे साल में चार नवरात्रि आती है, लेकिन ज़्यादातर लोग दो नवरात्रियों के बारे में ही जानते हैं। ये होती है चैत्र नवरात्रि और शारदीय नवरात्रि। लेकिन इन दो नवरात्रों के अलावा भी दो और नवरात्रि होते हैं जिन्हें Gupt Navratri कहा जाता है। Gupt Navratri इसलिए क्योंकि इन नवरात्रियों के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और इनकी पूजा विधि भी बहुत गुप्त रखी जाती है, बहुत गुप्त तरीके से इस नवरात्रि में पूजा करी जाती है। ये नवरात्रि आती है, एक तो माघ मास में आती है और दूसरी आषाढ़ मास में आती है। माघ महीने में जो नवरात्रि आती है वो January या फरवरी के महीने में आती है और इस नवरात्रि को Maghi Navratri भी कहा जाता है। बहुत विशेष महत्व है माघ महीने में आने वाली इस Gupt Navratri का। माघ महीने के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से लेकर नौमी तिथि तक Magh Gupt Navratri होती है। दोस्तों, ये नवरात्रि कैसे मनाई जा मनाई जाती है, किस तरह से हम इस नवरात्रि को मनाएं, कैसे इसको हम अपने लिए, अपने लाभ के लिए, माँ भगवती को प्रसन्न करने के लिए, अपनी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए किस तरह से इन नौ दिनों में पूजा आराधना करें। दोस्तों, ये नवरात्रि भी बिल्कुल नॉर्मल नवरात्रियों की तरह ही होती है, नौ दिन ही मनाई जाती है। प्रतिपदा तिथि से लेकर नौमी तिथि तक मनाई जाती है और Gupt Navratri में माँ भगवती की ही पूजा की जाती है। Gupt Navratri का महत्व चैत्र और शारदीय नवरात्रि से कहीं ज्यादा होता है, क्योंकि Gupt Navratri में माँ दुर्गा बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाती हैं। Gupt Navratri को खास तौर पे तंत्र मंत्र के लिए या सिद्धि साधना के लिए माना जाता है। साधक जो हैं इस समय में कड़ी साधना करके दुर्लभ शक्तियों की प्राप्ति करते हैं। इस समय में तंत्र मंत्र की क्रियाएं बहुत बढ़ जाती हैं और इस समय में की गई साधना बहुत ही शीघ्र फलीभूत होती है। इस समय में की गई आराधना से माँ भगवती की कृपा बहुत शीघ्र मिलती है।
इस समय में अगर हम किसी भी मनोकामना को पूर्ण करना चाहते हैं तो माँ भगवती दुर्गा की आराधना करें। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि हम नॉर्मल नवरात्रियों में करते हैं, माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा करें और दोनों समय आरती करनी होती है। दोनों ही समय सुबह शाम माँ भगवती की आरती करें। प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान इत्यादि करके माँ की आरती करें, पूजा करें, मंत्र जाप करें। शाम के समय भी आपको पूजा करनी है, मंत्र जाप करना है, भोग लगाना है, आरती करनी है। इस तरह से जैसे हम नौ दिनों में नवरात्रि की पूजा करते हैं, बिल्कुल वैसे ही करना है। इस नवरात्रि में भी आप कलश की स्थापना कर सकते हैं, नारियल की स्थापना कर सकते हैं, अखंड जोत जला सकते हैं, चाहे तो व्रत रख सकते हैं, व्रत नहीं रखना चाहते तो सात्विक भोजन रख सकते हैं अपना, और पूरे दिन सात्विक भोजन करें और शाम के समय आप माँ भगवती की आराधना करें, प्रातःकाल माँ की आराधना करें। तो किसी भी कामना के लिए आप ये साधना कर रहे हैं, बहुत ही शीघ्र आपकी वो कामना पूर्ण हो जाती है। नौ नौ इस नवरात्रि में, गुप्त नवरात्रि में पूजा के लिए माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों की तो पूजा होती है, इसके अलावा दस महाविद्याओं की भी पूजा की जाती है। दस महाविद्याओं की पूजा का विशेष महत्व है। ये दस महाविद्याएं हैं माँ काली, तारा देवी, माँ त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माँ छिन्नमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूमावती, माँ बगलामुखी, मातंगी और कमला देवी। क्योंकि इस दौरान माँ भगवती की आराधना बहुत ही गुप्त रूप से की जाती है, इसलिए इन्हें गुप्त नवरात्रि कहा जाता है। क्या ध्यान रखने की आवश्यकता है इस नवरात्रि में? देखिए, जो तांत्रिक होते हैं, जो लोग साधना कर रहे हैं, जो सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, वो लोग बहुत कड़ी तपस्या करते हैं और उनके नियम बहुत कठोर होते हैं, क्योंकि वो माँ से सिद्धि की प्राप्ति करना चाहते हैं, दुर्लभ शक्तियों की प्राप्ति करना चाहते हैं। लेकिन एक सांसारिक इंसान जो कि माँ भगवती को प्रसन्न करना चाहता है, अपनी मनोकामना को पूर्ण करने के लिए माँ की आराधना करना चाहता है, वो बिल्कुल इन नौ दिनों में वैसे ही नवरात्रि आपको करनी है जैसे कि चैत्र मास में हम जो नवरात्रि करते हैं, शारदीय नवरात्रि जो करते हैं, बिल्कुल वैसे ही आपको इन नौ दिनों में भी नौ देवी के नौ, माँ भगवती दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा करनी होती है। माँ दुर्गा के नौ स्वरूपों की पूजा नवरात्रि के अलग अलग दिनों में इन नौ दिनों में आप करेंगे, जैसे कि प्रथमम शैलपुत्री च, द्वितीयम ब्रह्मचारिणी, तृतीयम चंद्रघंटाति कुष्मांडेति चतुर्थकम, पंचमम स्कंदमातेति, षष्ठम कात्यायनीति च, सप्तमम कालरात्रीति, महागौरीति चाष्टमम, नवमम सिद्धिदात्री च नवदुर्गा प्रकीर्तिता। इस तरह से इन नौ दिनों में आपको नौ देवियों की पूजा आराधना करनी है। जो भी आपकी कामना है उस कामना से निमित्त आप कोई मंत्र जाप करना चाहते हैं, आप वो मंत्र जाप कर सकते हैं। अगर धन चाहते हैं, माँ लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करें। शीघ्र विवाह चाहते हैं तो आप माँ कात्यायनी के मंत्र का जाप इस समय में कर सकते हैं। और संतान प्राप्ति की कामना है तो इस समय में आप माँ भगवती दुर्गा की आराधना करें। इस समय में आप संतान गोपाल मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। माँ भगवती के मंत्रों के साथ इस तरह से आप संतान गोपाल मंत्र का भी जाप कर सकते हैं।
इस समय में मंत्र जाप का फायदा ये होता है कि इस समय में जो आप मंत्र जाप करते हैं वो बहुत ही शीघ्र सिद्ध हो जाता है, उसका प्रभाव आपको कई गुना होकर मिलता है। तो इन नौ दिनों में आप सात्विक भोजन रखते हुए अपने कामना के निमित्त माँ भगवती की आराधना करें, उनकी पूजा करें। कब से नवरात्रि शुरू हो रहे हैं, कब समाप्त हो रहे हैं और किस तरह से आपको मंत्र जाप करना है। अगर आप कोई भी मंत्र नहीं जानते हैं तो माँ भगवती के नवार्ण मंत्र का जाप करें। नवार्ण मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चय। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चय। इस मंत्र का जाप आप सुबह शाम दोनों समय कर सकते हैं। अपनी इच्छा के अनुसार संकल्प लें कि आप प्रतिदिन एक माला करना चाहते हैं, ग्यारह माला करना चाहते हैं, अधिक संख्या में करना चाहते हैं, जितना भी आप जप करना चाहते हैं संकल्प लेकर आप इस मंत्र का जाप करें। इस मंत्र के जाप से आपकी कोई भी कामना हो बहुत शीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो इस तरह से आप नवार्ण मंत्र का जप करें। अब जान लेते हैं कि माघ मास की Gupt Navratri कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है। दोस्तों, माघ मास की Gupt Navratri शुरू हो रही है 12 फरवरी को और 12 फरवरी को जो प्रतिपदा तिथि शुरू हो रही है उसका समय होगा 11 फरवरी की देर रात्रि बारह बजकर चौंतीस मिनट पर और समाप्त हो रही है 12 फरवरी की देर रात दो बजकर उनतीस मिनट पर। तो इस तरह से प्रतिपदा तिथि 12 फरवरी को शुरू हो रही है और 12 फरवरी से हम नवरात्रि की शुरुआत करेंगे। नवरात्रि समाप्त हो रही है 21 फरवरी को, दिन रविवार को। शुक्रवार से शुरू हो रही है नवरात्रि और रविवार को समाप्त हो रही है। कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या होगा? कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त है आठ बजकर चौंतीस मिनट से नौ बजकर उनसठ मिनट तक। ये प्रातःकाल का समय है जो कि शुभ मुहूर्त है। इस समय में आप कलश की स्थापना कर लें। अगर आप इस समय में कलश की स्थापना नहीं कर पा रहे हैं तो दूसरा जो मुहूर्त होगा वो अभिजीत मुहूर्त होगा बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर, मतलब आपको दोपहर में बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक का जो समय है, ये समय अभिजीत मुहूर्त का है और इस समय में आप कलश की स्थापना कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत ही शुभ नवरात्रि होती है ये और बहुत ही जागृत होती है। तो इस समय में आप कोई भी आराधना करना चाहते हैं, कोई भी आपकी कामना हो, माँ भगवती की आराधना करें सच्चे मन से और किसी भी तरह से आपको ध्यान सिर्फ ये रखना है। Gupt Navratri का मतलब होता है जो भी आप साधना करें, जो भी आप आराधना करें, किस मनोरथ से कर रहे हैं, किस कामना से कर रहे हैं और कौन से मंत्र का जाप कर रहे हैं, ये बस आपको अपने परिवार के लोगों के अलावा किसी को भी नहीं बताना होता है। इस नवरात्रि में शोर शराबा, धूम से ये नवरात्रि नहीं मनाई जाती है धूमधाम से। जैसे हम चैत्र और शारदीय नवरात्रि मनाते हैं धूमधाम से, वैसे गुप्त नवरात्रि नहीं मनाई जाती है। बहुत शांत तरीके से साधना करते हुए और सिद्धि प्राप्ति के लिए, मंत्र सिद्धि के लिए ये गुप्त नवरात्रि मनाई जाती है। तो उम्मीद करती हूँ गुप्त नवरात्रि से जुड़ी हुई ये विशेष जानकारी आपको जरूर अच्छी लगेगी और आपको इससे लाभ अवश्य होगा। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि दूसरे लोगों को भी इस वीडियो का लाभ प्राप्त हो। चैनल पर नए हैं, वीडियो आपको अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी, हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।